बिस्मिल्ला हिरेमान रहीम, अस्सलाम अलेकूम, आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का असली चकवाली मुकंडी हल्वा, इसके लिए हमें चाहिए होगी सूजी, यह हमारे पास डेड़ किलो, चीनी चाहिए होगी हमें डेड़ किलो, एक किलो चाहिए होगा हमें इसके लिए इसी के साथ हमें चाहिएंगे गार्णिश के लिए यह हमारे पासे किश्मिश पिस्ते और हमने दिये हैं खोपरा इसी के साथ हमारे पासे बदाम यह सब चीज़े हमें चाहिएंगे गार्णिश के लिए और यह हमारे पास सारा समान है जो हम आज हम सूजी का मखंडी हलवा ब कढ़ाई में डालेंगे कर्णाइं हम लो फ्लेम पर गरम करने के लिए रख दी देके कढ़ाई भी अच्छी कर अब राव हमसी शामिल किया तो अब हम इसमें से चीनी यह स्वामिल किरेंगे इस तरह से हम पूरी चीनी बेट हो शामिल करतेंगे पी एंदे लो रख नहीं मिक्स कर लेंगे मिक्स करते जाएंगे और हम इसको इतना पकाएंगे कि दोहे हमारा जो चीनी है अच्छी तरीकी से पक जाएंगे और इसका शीरा बन जाएंगे इस तरह से हम हलके हलके हाथ से जोहे चम्मत चगाते जाएंगे और इसको पकाते जाएंगे बहुत ही लोग फ्लेम पर हम इसको पका रहे हैं अपनी जो छीनी है हमारी तो तकरीबन भी इसको पकने में हमारा लगेगा आदा घंडा यह देखें तकरीबन भी 15 मिंट हो गए हैं इसको पकते हो गए अब इसको जाग आना शोरू हो गया है इस स्टेज्च पर हम इसके अंदर घी ही हँए जाग भी शामिल करेंगे हम इसमें 6 thành इसमें आदा घी शामिल करेंगे भी मेने डाले हैं इसमें तकरीबन भी 2 बड़े वालए बाकी जो दिगी हम इसमें बाद में शामिल करेंगे देखें अब हमने इतना पकाना है कि हमारा शीरे क desert color हे मौह बील्कुल golden हुजाए हमें सको खाला नहीं करना 2 लिए पोला ज़ह के प्यार सा कलर आएगा भी पर हम जो हे गया है अलो ने देखे इसमें अपनी अग्षाल के जगाल वाँदेञ उस धोड़की है directors में कॉतिके शिर्ड़की सबस्क्राइब करेंगे कि देखें सीरा हमारा पका रहा है अलका इसमें गौल्डन कलर आता जा रहा है आप जिसे देख रहोंगे और जाग निकल रहे हैं धेगे इस तरह से नहीं यह देखें वीवर्स हमने जो है अपना शीरा पकतने के लिए छोड़ दिया अब हम इसमें सूजी में पानी शामिल करेंगे एक मरतबा में से पानी डालेंगे इसको पूरा भीग हो लेंगे इतना पानी डालना है हम ने इसके अंतर के फूरी सूजी दो अरे हम हुआ ही बहुआ फोरी सूजी अंच्छी के भीग गई शीरा हमारा तयार हो रहा है अब हम इसको पानी को मस दो डुप निकाल देंगे अब हैं अब में हम अजय तरिक बिगो ली आद वी है दिल आ येसने हुशन हो भी अजयाला पनी नेकार येद हुआ निकाल देगा अब हम इसमें दुबारा पानी शामिल करेंगे यह देखें इस तरह से हमने दुबारा पानी शामिल किया इतना पानी डालना है कि हमारी जो सूजी है वो अच्छे तरीके से भीग जाए और अब इसके अंदर पानी स्रीव इतनी ही देर रहेगा जब तक कि यह हमारा शीरा त्यार होता है इसको देखें हम अच्छी तरीके से भिको देंगे तक कोई हमारी सूजी जो है सूप की न रह जाए इसके अंदर से हमने पानी निकाल दिया है यह देखें इस तरह से हमारा शीरा त्यार हुआ है यह देखें शीरा त्यार हो गया है करें अपना शोजी युए अपना सूजी को शामिल करें आप आपे सामने यह सब्सक् हमने इस त्र班 हमने शाय करते जाएंगे अब हम इसको मिक्स करते हैं इसको मिक्स कर एंग और जब तक यह खूब अच्छी तरीके से मिक्स होका देखें इस तरहां से इसकी जो है शेब आ जाएगी अभी थोड़ से शीनी ने पानी छोड़ दिया है यह देखिया नमदुरिल्ला से हमारा जो है हलबा त्यार हो रहा है इसी स्टेश पर हमने इसको खूब अच्छी तर पर हम इसको पकाएंगे यह देखें इस तरह से अभी हमारा जो फ्लेम है बिल्कुल लो है इसको हम लो आच पर पकाएंगे देखें हलके हलके हाथ से इसको मिक्स करते जाएंगे और हम इसको जो है त्यार करते जाएंगे इसकी जो है आच आपने ज्यादा नहीं करनी है लो पर पकाना है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा था, अलहमदुलिल्ला हमारा हलवा त्यार हो रहा है, यह देखें वीवर्स, अलहमदुलिल्ला से पानी जो है, इसका खुश्क हो गया है, और अब यह इस टाइम पे, कसाई मांगता है. इस टाइम पे इस हल्वे को हमने इतना कसना है कि जो इसका बिल्कुल पानी जो है खुश्क हो जाए और जो हमारी कड़ाई है वो हमारी सूजी को छोड़ दे जब इसमें तेल नदर आने लग जाएगा उस वक्त तक हम इसको इसी हाल में कसते रहेंगे इस तरह से हम इसकी खुश्छ तरह के सका एगा ये देखें अलहम्दुलिल्लह हमारा हलबा त्यार होता जा रहा है माशाललह कितना खुशूरत कलर आ रहा है इसके अंदर इस स्टेश पर हम इसके अंदर जो है अपना घी डालेंगे और फिर इसकी जो है व अच्छे तरीखे से हम भुनाई करेंगे यह देखें इस तरह से हमने गी शामिल किया और इसकी जो है वो शुरू कर दिते हैं अलहमदलिल्ला, माशालला क्या फुस्दूरत हल्बा त्यार होता जा रहा है अब हमने इसमें आधा कप घी डालकर इसको दम पर रख दिया इस तरह से इसको अच्छी तरगी से पैक करके दम पर छोड़ देंगे और यह देखिए अरहमदुलिल्लाह दस्विंट का हमारा जो है वो दम इसमें लग गया है और माशाललाह से कितना खुबसूरत कलर आया है हल्वे का हमारे का यह देखें इस तरह से मैं आप कुछ अलाकर दिखाओंगी और देखें माशाललाह से इसके अंदर इसने घी भी छोड़ा हुआ है आप पर जिस नदर आ रहा होगा हमारा जो हल्वा है वो कंप्लीट हो गया है यह देखें अलहमदुलिल्लाह से किस कदर खुबसूरत इसका कलर आ रहा है और खुश्भू तो इतनी प्यारी आरी है कि इस वक्त मैं आपको बता नहीं सकती है बहुत ही मज़दार खुश्भू आ रही है अलहमदुल्लाह कितना खुबसूरत इसका कलर आ रहा है यह देखें बिल्कुल गोल्डन गोल्डन कर रहा है और आप अपने घर में लाजमी ट्राई की जाएका इस हल्वे को हो सकता है इस अपने बंस द्राइब कोपरा और हम इसके अंदर शामिल करने के बदाम और पिस्ते जिनको हम ने यहां कोट कर रख लिया था यह रहें बदाम है और जो हैं पिस्ते यह बी डाल देंगें रहें पीख़ बालव है। इस अब बिर्षा . इसे तनी पियार अउस्वा है। माशायलह से अब देखें किसे सूजी अपने अपर, आविभा हो तो नहीं होगा, तो शूचि जा फो šताव से अमेड़त एकमेड और फिरे थाथेजियन faj़ नहीं कहा कुपदेया, जो आपने केड़ाय पहलत है, आप मुझे कमेंस भी कि जियेगा विविर्स